दोस्तों जैसे कि पिछले वीडियो में हमने ये वाली फिलाई और चेन वाली जो फिलाई हैं इनको हमने कंप्लीट करा था, बनाया था, यानी कि यानी कि ये दोनों पल्ले हमारे सामने के तैयार हो गए। अब हमको कौन सा पल्ला बनाना है, बैक का। तो बैक के पल्ले हम कंप्लीट करते हैं। हम इसमें पॉकेट लगाएंगे, back pocket जो होती है वो लगाएंगे, क्योंकि back pocket ही लगती है बैक में और कुछ होता नहीं है, डांट पड़ती है। तो सबसे पहले हम डांट का यहाँ पर निशान लगाते हैं। देखिए डांट का निशान लगाने के लिए आप कैसे लगाएंगे, जैसे कि एक ये निशान लगा होता है कमर का और ये एक लगा होता है ये वाला, ये होता है डांट का, मतलब एक इंची जो डांट छोड़ते हैं वो। तो यहाँ से हमको नहीं नापना है, यहाँ से हमको नापना है इधर साइड में। तो ये देखिए कितना आ रहा है, सवा नौ। सवा नौ के आधे कितने हुए, इस तरीके से हम नापेंगे, ऐसे करके हमको रख देना है। साढ़े चार इंच एक सूत पर हमको उतना नहीं लगाना है, हमको इससे आधा इंच कम करके इधर साइड में लगाना है। और यहाँ पर देखिए और हल्का सा क्रॉस में पॉकेट जितना भी नीचे लगाएं उतनी ही आपको डांट डाल देनी है। तो जैसे कि तीन इंच पे हमारी पॉकेट यहाँ पर कंप्लीट होती है, तो यहाँ पर सवा तीन पे लगाएंगे बीचों बीच में ये। अब यहाँ से देखिए एक तरीका और भी है, जैसे कि दो इंच हमने यहाँ पर रखा है, अब दो इंच है, पाँच इंच की पॉकेट लगेगी, तो यहाँ से देखिए ढाई इंच हमारे बीचों बीच डांट के पास आ रहा है, है ना, ये वाला जो है ढाई इंच, तो ये परफेक्ट होता है। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर कुटका लगा लेना है और इधर साइड में भी निशान उठा लेना है और इसमें यहाँ पर डांट पड़ जाएगी। अब जैसे कि एक इंच का हमने यहाँ पर मार्जिन छोड़ा है इधर साइड में, तो आधा इंच बीच सेंटर कुटके से आधा इंच इधर आधा इंच इधर, ये डांट हमारी पड़ जाती है इस तरीके से। ये तो हटा देते हैं, इसमें डांट पड़ेगी, प्रेस से साफ होगा। देखिए ये है हमारे पास कपड़ा, तो हम कपड़े की back pocket निकालेंगे। तो यहाँ से हमको पॉकेट की लंबाई चाहिए सत्रह इंच, इतनी होना चाहिए। कपड़े को सीधा कर लेंगे। चौड़ाई सात इंच होना चाहिए, पाँच इंच की पॉकेट बना रहे हैं तो सात इंच हमको चाहिए। ये back pocket का थैला हमारा कंप्लीट हो गया, इसको हटा देते हैं। तो हमको क्या चाहिए back pocket की जाती, जाती मतलब ऊपर का जो कपड़ा होता है वो हमको चाहिए, क्योंकि इसमें जाती की ज़रूरत तो है नहीं, तो वो भी सात इंच चाहिए। तो यहाँ से उसको भी निकाल लेते हैं। ये वाला हमारा कपड़ा लुप्पियों के लिए हो जाएगा, जो लुप्पी लगेंगी। इसको बिल्कुल सीधा कर लेते हैं।
इसकी चौड़ाई आप जितनी चाहें उतनी रख सकते हैं, तीन इंच भी रख सकते हैं, साढ़े तीन, चार, पाँच, जितनी भी आपकी इच्छा उतनी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दो चीज़ें हो गई, एक तो हमारा थैला, उसके बाद जाती। अब हमको चाहिए बालिड, जो कि बालिड वाली हम बनाएंगे, सिंगल बेल्ट जिसको बोलते हैं, वो पॉकेट हम बनाएंगे क्योंकि वही ज़्यादातर चलती है। देखिए बालिड वाली पॉकेटें जो हैं वो चार पाँच छः तरीके से बनती हैं, लेकिन देखिए जो पैंट में हम बताएंगे वो मेन होती है, वही ज़्यादातर पैंट में चलती है। तो जैसे कि पैंट की बेल्ट में जो पेस्टिंग पड़ती है वो आपको ले लेनी है। अब यहाँ पर जो है हम बालेट डालेंगे आधा इंच में एक सूत कम, तीन सूत की। बस यहाँ पर हल्का सा कट लगाना है और इसको फाड़ देना है, ये अपने आप ही सीधी कट जाएगी, आपको काटने की इसको ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर साइड में चाहते हैं तो फुचरे वगैरह ये निकलते हैं, ये हल्के से इनको छांट सकते हैं। अब ये जो है ये इसमें हम चिपका लेंगे खड़े कपड़े में। बालेट जो है हमेशा खड़े कपड़े में चिपकती है, क्योंकि देखिए कफ जो होते हैं हमारे वो खड़े में चिपकते हैं, कॉलर जो है वो खड़े कपड़े में चिपकता है। तो ऐसे ही हमारी जो बालिट होती है वो खड़े कपड़े में चिपकती है, बेड़े कपड़े में आपको नहीं चिपकाना है। इसको चिपकाने के बाद इसको काट लेंगे। अब देखिए हमने तीन सूत की बालिट यहाँ पर डाली। आप अगर आधा इंच वाली बनाना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से आधा इंच वाली आप चौड़ी काट लेना है। ओके, जितनी भी आपको चाहिए उतनी आप काट सकते हैं। उसके बाद हम इसको फोल्ड कर देंगे, कुछ इस तरीके से हमारी आ गई। अब हम चलते हैं मशीन पर, इसको बनाते हैं। तो देखिए अब हम जो है सबसे पहले अपनी डांट डालेंगे। जैसे कि हमने निशान लगाया था डांट का, तो हमको डाल लेनी है। डांट डालें तो एकदम ऐसे करके गुलाई ना करें, यहाँ पर एकदम क्रॉस मिलाएं। इससे क्या होगा कि आपका पल्ला अच्छे से बैठेगा, फुलाव नहीं आएगा पल्ले के बैक में। और टाँकी लगा दें। उसके बाद इस डांट को क्या करना है, इसका मार्जिन बैक साइड में करके और जो है इसको प्रेस से साफ कर लेना है। चाहे तो आप ऐसे बना सकते हैं, पर आपका नए हैं तो साफ़ कर लें तो सही रहेगा। तो देखिए ये हमने साफ़ कर ली। अब देखिए ये बिल्कुल ही देखने में अच्छी लग रही है। तो देखिए अब हम पॉकेट लगाएंगे सवा तीन इंच पे, मतलब नीचे।
ये बीचों बीच में आएगी सिलाई। उसके बाद ढाई इंच और इधर ढाई इंच, तो ये हो गए पाँच इंच। ये हमारे निशान लग गए। निशान लगाने के बाद जैसे कि ये हमारे पास अस्तर, बीच का कुटका इसका लगा लेना है और बीच का कुटका जो है वो डांट के ऊपर आ जाए, तो इससे क्या होगा, आधी हमारी उधर चली जाएगी, आधी इधर चली जाएगी। और हमको सिलाई लगा देना है। बैक साइड में हमारा कुछ इस तरीके से अस्तर आया है, ये देखिए। अब हमको क्या करना है, दूसरे स्टेप में बालिड लेना है, बालिड को हम फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद ये जाती है, इसको भी हमको फोल्ड कर लेना है एक साइड से। ये दो चीज़ें बन गई। तीसरी चीज़ अभी बाकी है लुप्पी। तो देखिए, अगर मान लीजिए ट्राउज़र पैंट आपकी है, ट्राउज़र, तो आपको कंपलसरी है पीछे काज बनेगा back pocket में, मतलब काज बनना ही बनना है, हर हंड्रेड परसेंट बनना है। लेकिन ये सिंपल पैंट है, सिंपल पैंट में क्या है, पीछे काज भी बन जाता है और लुप्पी भी आप लगा सकते हैं, मतलब दोनों ऑप्शन होते हैं, चाहे काज बना ले चाहे लुप्पी लगा ले। लेकिन ज़्यादातर लोग लुप्पी लगाते हैं बैक साइड में सिंपल पैंट में। तो यहाँ पर हम लुप्पी लगा के आपको दिखाते हैं। तो लुप्पी आपको काट लेना इस तरीके से। लुप्पी के लिए कपड़ा, लुप्पी आप जितनी पतली लगाएं उतनी ही अच्छी है। ज़्यादा मोटी लुप्पी आपने देखा होगा बटन ठीक से नहीं लग पाता है। तो यहाँ पर हमने कपड़ा देखे काटा है पौन इंच का। अब हम इसकी लुप्पी बनाते हैं। तो लपकी भी एक लगा लेंगे सिलाई। तो ये हमारी बन गई लुप्पी, जो कि लगभग डेढ़ सूत की है। इसको हमको क्या करना है, सिंपल सा ऐसे करके रखना है, ऐसे।
अब जितना बड़ा आप बटन लगाएं आपको उतनी लुप्पी बाहर निकाल देना है। अगर आप बड़ा बटन लगा रहे हैं तो थोड़ी सी बड़ी आप इतनी लुप्पी निकालें, छोटा लगा रहे हैं तो छोटी में। सबसे पहले हम जड़ेंगे ये बालिट। तो यहाँ पर निशान लगे हैं, निशान के पास से ही हमको और नीचे का कपड़ा टाइट रखना है। इससे क्या होगा, टाइट जब आप रखेंगे तो आपकी नम नहीं आएगी नीचे, नम नहीं आएगी तो बालिट में फिनिशिंग आएगी। पहली सिलाई लगा दी आपने। अब आपको नाप लेना है बालिट कितनी है। जैसे कि बालिट है हमारी, यहाँ से हम देखेंगे तो आधा इंच में एक सूत कम, तो वही हमको इधर साइड में आधा इंच में एक सूत कम यहाँ पर निशान लगा लेना है। अब इतनी ही हमको सिलाई लगाना है, जितनी चौड़ी यानी कि ये बालिड है उतनी ही चौड़ी हमको बीच में गैप रखना है, तभी हमारी ये बालिड ऐसे करके आएगी। और अगर आप इससे ज़्यादा रख देंगे तो बालिड का मुंह फैल जाएगा, मतलब पाकेट का मुंह फैल जाएगा, बालिड जो पाकेट हमारी वो ख़राब हो जाएगी। और कम कर देंगे तो ये फंसेगी, ये बालिड जो है ये इसमें अंदर नहीं जा पाएगी, ये फंसेगी। तो इतना ही रखें, जितना ये ये चौड़ाई है उतनी ही हमको बीच में रखना होती है। और देखिए इस तरीके से आपको मोड़ लेना है, इसके जस्ट सीधा बिल्कुल हमको क्रॉस में लाना है सिलाई ऐसे। तो ये पल्ला जो रखेंगे ऐसे करके, एक आइडिया भी हो। देखिए जब आप बनाने लगते हैं ना तो आपको एक आइडिया हो जाता है कि हाँ इतनी ही है, लेकिन जब आप नए होते हैं शुरुआत में तो आपको दिक्कत होती है। अब देखिए डांट है, ये डांट यहाँ पर निशान लगा लिया, यहाँ पर हमारी लगेगी ये वाली लुप्पी, तो लुप्पी हमारी ऊपर से ही लगेगी। तो इतना इतना हमको यहाँ पर छोड़ देना है, टाँकी लगा के इतना छोड़ देंगे, ऊपर से लगेगी सिलाई। और बस back pocket में दो ही चीज़ें तो ध्यान रखना होती हैं, बस सिलाइयाँ दो हैं, ये हमारी ठीक से लग जाए समझ लीजिए कोई भी दिक्कत नहीं होती। इधर से आप इधर से आप देख लें कि ये चीज़ बराबर है सीधी, इधर से आप देख लें कि ये चीज़ हमारी सीधी सिलाई लगी है या नहीं लगी है। और ये चौड़ाई जो है ये वाली बालिट की चौड़ाई इसके बीच में आना चाहिए बिल्कुल ही। ये हमारी सिलाई लगी है, इससे पीछे ही हमको इतना पीछे रोक के इस तरीके से क्रॉस में हमको बनाना होता है क्रॉस, तभी हम इसको पलट सकते हैं। अगर हम सीधी वहाँ तक काट देंगे तो फिर वॉलेट ख़राब हो जाएगी, मतलब पॉकेट ख़राब हो जाएगी, फिर आप और बड़ी बनाएं या तो।
इसके जड़ तक हमने काट दिया और इधर साइड में भी जड़ तक हमको काट देना है। ऐसे ही इधर साइड में सिलाई ना कटे और इसकी जड़ तक होना चाहिए बस। ये हमारा काम हो गया। अब हमको क्या करना है, इसको पलट के सिलाई लगा देंगे। इसका मार्जिन ऊपर करके और हमको बालिट के ऊपर सिलाई लगा देना है। उसके बाद सिंपल सा इसको हमको अंदर करना है, इसको भी अंदर करना है, यानी कि दोनों चीज़ों को इसको अंदर कर देना है। उसके बाद हमको पलटना होता है और ऐसे निकाल लेना है। अब ये देखिए, ये जो हिस्सा है अंदर का, इसको हमको इधर साइड में पलट देना मार्जिन को, और इसको खींचना है, इसको इसको खींचेंगे हल्का सा और ये इसमें रख देंगे ऐसे, और वही आपको इधर साइड में भी। ओके, अब हमको इस तरीके से इसको खींचना है। इस तरीके से खींचने के बाद अब हम इस पर सिलाई लगा देंगे, टाँकी लगा देना इधर साइड में। इसको उठाना है इस तरीके से, इसको खींच के ऐसे, और इसके जड़ में काट देना है। देखिए इधर का हिस्सा हमारा बन गया है ना। अब इधर का भी बना लेते हैं ऐसे ही। सिंपल सा इसको खींचना है, अच्छे से बैठा लेना है बालिट को।
तो ये देखिए इतना काम हमारा हो गया। अब सिंपल सा ये बालेट वाला जो कपड़ा है इस पर हमको सिलाई लगा के दबा देना है। उसके बाद ऐसे करके रखना है इसको और इसको बंद कर देना है इस तरीके से। और ऊपर से सिलाई लगा देंगे। इसके मार्जिन को पलट के ऐसे। अब हम रखेंगे लुप्पी। तो बालिड से हमारे एक सूत बाहर रहना चाहिए ये लुप्पी, क्योंकि इतना ही बड़ा बटन होता है। ऊपर से चाहे आप एक ही सिलाई लगा दें, बाद में अंदर से टाँकी मार दें लुप्पी मजबूती के लिए। अब लुप्पी की मजबूती के लिए चाहें तो आप इधर से टाँकी लगा सकते हैं। अब सिंपल सा एक सिलाई हमारी और रह गई है जो जाती थी, ये ये बनना ऐसे ही रहेगी, हमको इसको दबाना होता है, अंदर से सिलाई लगाना होती है। सिंपल सा पॉकेट हमारी तैयार हो गई। अब हमको ये फालतू का दिख रहा है फुचरे वगैरह, इसको छांट देना है। और इसको मोड़ देंगे, ऐसे ही मोड़ दें। बीच में आप जो है लगभग जितना चाहें डेढ़ इंच रख दें, एक इंच रख दें, ऐसे ही मोड़ दें। इसमें कोई नाप वगैरह नहीं होती इसकी ऊपर के हिस्से में। और उसके बाद ऊपर से इसको पैर की सिलाई से दबा देना है।
ये होती है सिविल वाली जो पॉकेट होती है बालेट वाली, वो वही हमने आपको बताई है, क्योंकि सिंपल पैंट बना रहे हैं, कोई सीखेगा तो ये यही मेन होती है। बाकी तो बहुत तरीके से बनती हैं, शर्ट में अलग तरीके से बनती है बालेट वाली, और जो है पंजाबी में अलग तरीके से बनती है, रेडीमेड वाले में अलग तरीके से बनती है। एक ही सिलाई में बालेट वाली पूरी पॉकेट बन जाएगी, ऐसा भी होता है। मैं तो मैं धीरे धीरे मैं आपको सब बता दूंगा, लेकिन जो मेन थी वो हमने बताई है आपको। उसके बाद इसको तो ये हमारी पॉकेट जो है वो बनके रेडी हो गई। उल्टी तरफ कुछ इस तरीके से आई। अब इसमें प्रेस वगैरह लगेगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, और पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो एंड स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और, और चैनल पे जाके 2023 पैंट सीरीज़ आप देख सकते हैं। तो फिर दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, और हमसे कुछ पूछना हो तो कमेंट ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।